Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छाट के लाया जा रहा है और वीडियो को पूरा देखिएगा। एक एक क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस तरह से व्यवस्थित ढंग से जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है उस ढंग से फ्री में कोई आपको नहीं पढ़ा रहा है पूरे youtube channel पे। तो दोस्तों, मैं आपके लिए मेहनत कर रही हूँ तो आप भी मेरे लिए इतना तो कर सकते हैं, कहीं शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों फ्रेंड्स के बीच। और वीडियो पूरा देखिए जिससे कि आप सभी क्वेश्चंस को देख सकें, सभी क्वेश्चंस के इम्पोर्टेंस को समझ सके, क्योंकि धैर्य आपका नहीं रहेगा, इसलिए मैं कम क्वेश्चन लाई हूँ और इसमें मैं एक एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए जा रही हूँ कि जिससे आपको जिस भी क्वेश्चंस के बारे में मैं बताऊँ उसके बारे में पूरी जानकारी हो सके। और टाइम आपके पास अब बहुत कम बचा हुआ है, इस टाइम का सही सदुपयोग करिए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। जैसा कि दोस्तों अब आज से जो है सुबह शाम दोनों टाइम वीडियो आपके पास अपलोड किया जाएगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, पेशी संस्थान पर व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं है? तो यहाँ पे नहीं है और है में अंतर आपको देखना है। ये पिछले वीडियो प्रैक्टिस 2 में मैंने इस क्वेश्चन को रखा था, बट मैंने एक्सप्लेन सही किया था, टिक दूसरे ऑप्शन पर लगा दिया था, लगा दी थी, इसलिए नहीं और है में बस अंतर समझने में कंफ्यूजन हुआ था। तो जब कहीं कहीं मेरे को कंफ्यूजन हो जा रहा है इतना प्रैक्टिस करने के बाद, तो आपको तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। है और नहीं में अंतर आप समझिएगा। पेशी संस्थान पर व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं होता है? तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे कि कौन सा प्रभाव होता है। जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो क्या होता है, जो पेशी में प्रोटीन की मात्रा होती है वो बढ़ती है और जो शरीर का भार बढ़ता है, कैसा भार, वसा रहित भार, फैट फ्री मास बढ़ता है। ठीक है, तो which of the following is not an effect of exercise on the muscle system. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो हमारे शरीर का प्रोटीन की मात्रा बढ़ती है मसल्स में एंड शरीर का वसा रहित भार, फैट फ्री मास बढ़ता, बढ़ता है। तो यहाँ पे प्रोटीन की मात्रा व वसा रहित भार बढ़ना ये राइट है। ठीक है, एंड मायोग्लोबिन धारिता, ठीक है, यहाँ पे आपका हो गया increase in protein and fat free mass. तो फैट फ्री मास भार का बढ़ना यानी बिना फैट का भार का बढ़ना आपके लिए अच्छा है कि एक्सरसाइज करने से होता है। एंड बी है आपका मायोग्लोबिन की धारिता बढ़ती है, यानी increase in myoglobin capacity. Myoglobin होता क्या है दोस्तों, ये भी राइट है आपका बी। मायोग्लोबिन जो है, जैसे मायोग्लोबिन जो है एक प्रोटीन होता है, जैसे रक्त में हीमोग्लोबिन होता है उसी प्रकार का।
जैसे रक्त में हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को ग्रहण करके समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाता है, उसी प्रकार मांसपेशियों को ऑक्सीजन की पूर्ति करने का काम करता है मायोग्लोबिन, जैसा कि बीपीएससी टीआई टू में एक क्वेश्चन पूछा भी था। तो दोस्तों यह मांसपेशियों को, कोशिकाओं को ऑक्सीजन की पूर्ति करता है, ऑक्सीजन को बांधे रखता है ये मायोग्लोबिन। और कुल पेशी प्रोटीन का लगभग दो परसेंट भाग होता है। तो यहाँ पे दोनों राइट होगा। और ऑप्शन नंबर सी है इंक्रीज इन बॉडी फैट। क्या दोस्तों आप डेली एक्सरसाइज करेंगे, क्या आपकी पेशी पर यही असर पड़ेगा? नहीं। इंक्रीज इन बॉडी फैट यानी बॉडी का जब फैट बढ़ेगा तो ए आपका नहीं होगा, बॉडी का फैट कम होगा, भार बढ़ेगा भले लेकिन फैट फ्री भार बढ़ेगा। तो यहाँ पे कौन प्रभाव नहीं है, पेशी संस्थान में व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं है दोस्तों? तो आपका ए सही है, increase in protein in body fat free mass and increase in myoglobin capacity, ये दोनों राइट है। आपका गलत कौन हो जाएगा? इंक्रीज इन बॉडी फैट, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे पेशी संस्था पर व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं है, तो शरीर का वसा बढ़ना ये प्रभाव नहीं है, और दोनों प्रभाव है, यानी कि पेशी प्रोटीन की मात्रा वसा रहित भार बढ़ेगा और मायोग्लोबिन की धारिता यानी जो ऑक्सीजन ग्रह उसमें बांधने की क्षमता है मायोग्लोबिन में वो बढ़ेगी, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पे क्वेश्चन रहता कि पेशी संस्था में व्यायाम का कौन सा प्रभाव है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाता, क्योंकि यहाँ पे ए और बी नहीं तो दोनों, ए और बी दोनों राइट रहता तो ए उपरोक्त में से एक से अधिक राइट हो जाता, ठीक है। तो है या नहीं में अंतर जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस संस्थान ने भारत में अधिकतम कोचों को प्रशिक्षित किया? तो कोचों को प्रशिक्षित करने का काम कौन करता है आप जानते ही हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रशिक्षित किया है N S N I S Patiala ने, ठीक है, N S N I S Patiala ने। Netaji Subhash national institute of sports, जिसकी स्थापना हुआ था सात मई उन्नीस सौ इकसठ में पटियाला पंजाब के मोतीबाग पैलेस में, और एन आई एस यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स राष्ट्रीय खेल संस्थान के नाम से हुआ था। और इसकी जो स्थापना हुआ था एडहोक इंक्वायरी कमेटी उन्नीस सौ अट्ठावन के सुझाव पर डॉक्टर के एल श्रीमाली के प्रयास से हुआ था, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। और जो N S N I S Patiala है, Netaji Subhash national institute of sports, यह एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है, ये भी याद रखिएगा। एक क्वेश्चन से मैं कई क्वेश्चन आपको दे रही हूँ। एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है N S N I S Patiala, और यह खेलों का मक्का के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। और जो उन्नीस सात मई उन्नीस सौ इकसठ में इसको एन आई एस के नाम से स्थापित किया गया था, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के नाम से, लेकिन इसका एन एस एन आई एस यानी कि Netaji Subhash national institute of sports नाम कब रखा गया? तो 23 जनवरी 1973 में इसका नाम एनआईएस से बदलकर एनएसएनआईएस रखा गया है, याद रखिएगा। और दोस्तों जो आपका राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा और खेल संघ यानी society for nation institute of physical education and sports यानी सनिपेस को साई में मिलाया गया उन्नीस सौ सतासी में। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था एमपी टेट में, याद रखिएगा। तो साई में सनिपेस को कब मिलाया गया? उन्नीस सौ सतासी में। जिसके उपरांत एनएसएनआईएस पटियाला से संबद्ध केंद्रों को अलग अलग जगहों पर खोला गया, जैसे भोपाल में, बंगलुरु में, कोलकाता, गांधीनगर, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय खेल संस्थान महाविद्यालय तिरुवनंतपुरम आदि। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कौन सा उत्तोलक खेल प्रक्रिया में ज़्यादा प्रभावशाली है? Which lever is more effective in the game process? तो आपको पता है सबसे ज़्यादा प्रभावशील है हमारा थर्ड टाइप लीवर, ठीक है, थर्ड टाइप लीवर, तृतीय प्रकार का लीवर। जैसा कि मैंने आपको बताया ही है दोस्तों, इसका ट्रिक याद करने का एफ ए आर तीन सौ बारह, यानी फर्स्ट प्रकार के लीवर में जो है आपका एक्सिस बीच में होता है एंड सेकेंड प्रकार के लीवर में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है और थर्ड प्रकार के लीवर में एफ यानी कि फोर्स यानी बल बीच में होता है। फर्स्ट प्रकार के लीवर दोस्तों उत्तोलक को संतुलन का लीवर कहा जाता है। बीच में आपका एक्सिस होता है फलक्रम, जैसे तराजू, कैंची, प्लास, शीशा झूला यानी बच्चों का झूला, नाव चलाने का चप्पू। हमारे बॉडी में एग्जाम्पल है फर्स्ट प्रकार के लीवर का, जैसे एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी कि अपने बाजू को फैलाना, एंड एंकल फ्लेक्शन सिर को आगे पीछे झुकाना, वॉलीबॉल में स्मैश करना, we sit up. और द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को बल का लीवर कहा जाता है, जिसमें रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है फोर्स और एक्सिस के। इसमें सरौता, कूड़ा उठाने की मशीन, नींबू निचोड़ने का मशीन आदि आता है। और जैसे शरीर में हमारे एग्जाम्पल है प्लांटर फ्लेक्शन जो टखने में होता है, पुशअप, जबड़े का खुलना बंद होना, एंड बास्केटबॉल या वॉलीबॉल में पंजे पर जंप करना, ये सभी द्वितीय प्रकार के लीवर का उदाहरण है। तृतीय प्रकार का लीवर उत्तोलक जिसे हम गति का उत्तोलक कहते हैं, यह मानव शरीर में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है और हमारे शरीर में इसका एग्जाम्पल है जैसे कि हम इसका नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना, ये थर्ड प्रकार का लीवर है।
और थर्ड प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल यानी एक्सिस बीच में होता है, एक्सिस और रेसिस्टेंस के। हमारी बॉडी में इसका एग्जाम्पल होता है आर्म फ्लेक्शन यानी कि बाहों को मोड़ना, थाई फ्लेक्शन, हैमस्ट्रिंग कर्ल, घुटने का मोड़ना, सीटअप और हाथ को ऊपर उठाना। यहाँ पे दो चीजें आप याद रखिएगा, बाह को एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म बोलेगा तो प्रथम प्रकार का लीवर हो जाएगा, और बाह को मोड़ना यानी आर्म फ्लेक्शन बोलेगा तो तृतीय प्रकार का लीवर हो जाएगा। इसमें कंफ्यूज मत रहिएगा। और सीटअप, सीटअप जो है डायरेक्ट हमारे फोर्स बीच में पेट पे पड़ता है तो पेट की मांसपेशियों को एंड्योरेंस और स्ट्रेंथ को डेवलप करता है। यहाँ पे सीटअप तृतीय प्रकार का लीवर है, जबकि we setup प्रथम प्रकार का लीवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा परीक्षण कार्डियोवैस्कुलर क्षमता के लिए है? यहाँ पे आप देख सकते हैं, which of the following test is for cardiovascular capacity. यहाँ पे सबका एक एक करके देखेंगे, जैसे हार्वर्ड स्टेप परीक्षण, ठीक है, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण क्या करता है? ये कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस को बनाने के लिए ही उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्रोहा ने इसको बनाया था हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में। तो यहाँ पे कौन सा परीक्षण कार्डियोवैस्कुलर क्षमता के लिए है? हार्वर्ड स्टेप परीक्षण है, राइट हो जाएगा आपका। और दूसरा क्या है? क्राउस बेवर टेस्ट। यह दोस्तों मिनिमम मैस्कुलर फिटनेस को, स्ट्रेंथ को मापता है, तो ये आपका बी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, बी आपका गलत हो जाएगा। एंड आपका है सी है बारह मिनट रन वॉक, ठीक है, ट्वेल्व मिनट रन वॉक। यहाँ पे ट्वेल्व मिनट रन वॉक जो है इसको ट्वेल्व मिनट रन वॉक को बनाया था उन्नीस सौ सत्तर में केनेथ एच कूपर द्वारा कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापने के लिए। तो यहाँ पे दो चीज़ें हो गई आपकी, एक हार्वर्ड स्टेप परीक्षण एंड एक ट्वेल्व मिनट रन वॉक, ठीक है, बारह मिनट रन वॉक। तो ए और सी दोनों आपके कार्डियोवैस्कुलर क्षमता के लिए हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक से अधिक सही है तो right answer option number D हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से एक से अधिक, more than one of the above, ठीक है। इस तरह से आपको क्वेश्चन हल करना है, इसी प्रकार से पूछा जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव है, डेंड्राइट्स निम्न में से किसका भाग है? तो इसको आपको समझने की जरूरत है।
डेंड्राइट्स किसका भाग है? तो यहाँ पे देख सकते हैं कि cell body, axon and dendrites, ये तीनों न्यूरॉन के भाग हैं। तो डेंड्राइट्स किसका भाग होगा? न्यूरॉन का, यानी तंत्रिका कोशिका का। जैसे कि तंत्रिका कोशिका इस तरीके से होता है, आप देखते हैं, देखे हैं, ये आपका तंत्रिका कोशिका है, ठीक है। ये आपका बीच वाला भाग आपका सेल बॉडी है, जो इधर वाला भाग हुआ ये सभी भाग आपका डेंड्राइट्स है, और यहाँ से निकलेगा आपका पूंछ की तरह एक्सॉन, ठीक है, जो दूसरे न्यूरॉन के साथ जुड़ जाता है। तो यहाँ पे आपका न्यूरॉन के कितने भाग होते हैं? Dendrites, cell body and axon. Dendrites क्या होता है? दूसरे न्यूरॉन से संदेश को प्राप्त करके सेल बॉडी की ओर भेजता है, और एक्सॉन क्या करता है? सेल बॉडी से संदेशों को लेकर के दूसरे न्यूरॉन या मांसपेशियों तक भेजता है। तो यानी कि डेंड्राइट्स प्राप्त करता है संदेश को और एक्सॉन जो है संदेश को भेजता है, यानी प्रेषक का काम करता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस निम्न में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण का मापदंड नहीं है? Which of the following is not a criteria criterion of a good test. तो दोस्तों मैंने आपको बताया हुआ है कि जो गुड टेस्ट की क्राइटेरिया है वो reliability, validity, objectivity, norms and standard होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका मापदंड है कौन? तो यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिविटी है, रिलायबिलिटी है, वैलिडिटी है, बट आपका सब्जेक्टिविटी यानी व्यक्ति व्यक्तिनिष्ठता नहीं है, ठीक है। यहाँ पे विषय निष्ठा यानी कि ऑब्जेक्टिविटी है, ठीक है, विषय निष्ठा यानी ऑब्जेक्टिविटी है, विश्वसनीयता यानी रिलायबिलिटी है, वैधता यानी वैधता है, ठीक है। A C and D right है, जबकि बी आपका नहीं है, व्यक्तिनिष्ठता यानी कि सब्जेक्टिविटी यहाँ पे नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़ों को ढकने वाली आवरण को क्या कहते हैं? What is the covering of lungs called? तो यहाँ पे फेफड़ों को ढकने वाली आवरण क्या होती है? देखिए यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को, एक एक ऑप्शन को आप डिस्क्राइब करेंगे तो आपको आंसर अपने आप आ जाएगा, यदि आपको नहीं मालूम है तब। I hope कि आपको सबको मालूम होगा कि फेफड़ों को कौन सा आवरण ढकी रहती है। यहाँ पे देखेंगे पेरिकॉर्डियम, पेरिकॉर्डियम तो एपिकार्डियम, का ही भाग है पेरिकार्डियम और मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम, ये हा जो हमारे हृदय की मांसपेशियां हैं। और पेरिटोनियम क्या होती है, जितने भी पाचन तंत्र के अंग हैं उन सबको ढकी रहती है, चाहे आपको आमाशय हो गया, छोटी आंत, बड़ी आंत एंड लीवर, सबको ढकी रहती है पेरिटोनियम झिल्ली। तो यहाँ पे ए और बी दोनों गलत हो गए आपके, ठीक है। इस तरह से आपको क्वेश्चन छांटना है। अब बचा क्या, प्लूरा। यहाँ पे आपको प्लूरा मालूम नहीं रहेगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि उपरोक्त में से एक से, उपरोक्त में से कोई नहीं होगा कि क्या होगा। तो यहाँ पे प्लूरा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्लूरा जो है, जो हमारा फेफड़ा होता है वो प्लूरा झिल्ली से ढकी रहती है। फेफड़ा जो होता है वह किससे ढकी होती है, प्लूरा झिल्ली से ढकी होती है। और यह प्लूरा झिल्ली जो है, प्लूरल मेम्ब्रेन जो है, दो स्तर में होती हैं, ये parietal pleura and visceral pleura, और इसके बीच में प्लूरल द्रव भरा रहता है जो हमारे फेफड़ों की रक्षा करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, प्लूरा, ठीक है, प्लूरा झिल्ली से घिरा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथेली को नीचे की ओर घूमने के घुमाने को क्या कहते हैं? Turning the palm downwards is called. हथेली को नीचे की तरफ यानी कि पेट की तरफ लेटना, जमीन को फेस कर रहा है आपकी हथेली, इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं प्रोनेशन। क्या कहते हैं? प्रोनेशन। और इसका जस्ट उल्टा आपका होता है सुपाइनेशन, यानी कि पेट की तरफ लेटना यानी हथेली को नीचे की तरफ मोड़ना प्रोनेशन होता है, और पीठ की तरफ लेटना यानी हथेली को ऊपर की तरफ आसमान की तरफ फेस करेगा तो उसके सुपाइनेशन कहेंगे। ठीक है, इतना याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फार्टलेक प्रशिक्षण विधि को विकसित किया था। Fartlek training method was developed by, किसने डेवलप किया था? तो फार्टलेक प्रशिक्षण विधि को उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने बनाया था दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, Gosta Homler. ठीक है, गोस्टा होमलर। फार्टलेक प्रशिक्षण को उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने एंड्योरेंस डेवलप करने के लिए बनाया हुआ था। यह एंड्योरेंस को डेवलप करता है और यह एक स्वीडिश शब्द है फार्टलेक, जिसका अर्थ होता है गतिज खेल यानी स्पीड प्ले, और यह बिना प्रॉपर प्लानिंग के साथ किया जाता है। और जैसे कि इसमें अलग अलग क्षेत्रों पर भाग कर ट्रेनिंग करके किसी भी एथलीट को एंड्योरेंस को बढ़ाते हैं, जैसे कि पहाड़ों पर, नदियों के किनारे, रेतीले इलाकों में भागना, बालों में, कीचड़ में तथा जंगलों में चढ़ाई पर चढ़ना, ढलान पर वॉकिंग, सैंड रनिंग आदि इसमें आता है, जिसमें एंड्योरेंस डेवलप होता है।
ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं एंड्योरेंस डेवलप करने की चार विधियां हैं, continuous method, interval method, repetition method and competition method. Continuous method में slow continuous, fast continuous, reliable, slow continuous, fast continuous, variable pace method and fartlek method होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दस है, जैविक प्रक्रिया कौन सी है? Which is biological process. तो दोस्तों जैविक प्रक्रिया वह होती है जिसके द्वारा माता पिता के शारीरिक और मानसिक गुण संतान तक पहुंचते हैं, उसे जैविक प्रक्रिया या हेरिडिटी या वंशानुगत कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका वंशानुगत, ऑप्शन नंबर बी यानी कि हेरिडिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनाबोलिक स्टेरॉयड सीधे असर डालता है। तो एनाबोलिक स्टेरॉयड डायरेक्टली इफेक्ट किस पे करता है दोस्तों? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। ये हमारे मांसपेशियों पर सबसे ज़्यादा असर करता है, डायरेक्ट असर करता है, हमारे मसल्स को, एंड्योरेंस और क्षमता को असीम वृद्धि कर देता है। तो यहाँ पे जो एनाबोलिक स्टेरॉयड है दोस्तों, खेल की दुनिया में सबसे अधिक प्रयोग करने वाला डोपिंग के रूप में एनाबोलिक स्टेरॉयड है। यह पुरुष के हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जैसा समझा जाता है। इसको शॉर्ट में हम बोलते हैं एनाबोलिक स्टेरॉयड को ए ए एस, यानी कि इसका मतलब होता है एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड। एंड्रोजेनिक का अर्थ होता है पौरुष तत्व यानी मस्कुलिनिज्म, और एनाबोलिक स्टेरॉयड का अर्थ होता है टिश्यू बिल्डिंग यानी ऊतकों का निर्माण। दोस्तों यहाँ पे आपका वसा की मात्रा कम हो जाती है, पेशियों की ताकत और सहनशीलता में असीम वृद्धि हो जाती है और व्यक्ति अपने को मानसिक रूप से सक्रिय और मजबूत समझने लगता है। अगर इसको एनाबोलिक स्टेरॉयड को महिलाएं सेवन करती हैं तो उनमें पुरुष के गुण आ जाते हैं, जैसे कि आवाज़ भारी होना, दाढ़ी मूछ आदि आ जाती हैं। एनाबोलिक स्टेरॉयड के अंतर्गत कौन कौन से एजेंट्स आते हैं, जैसे कि nandrolone, stanozolol, testosterone, trenbolone, methyl testosterone, methionol, tetrahydrogestrinone, स्ट्राइनोन आदि आते हैं। इसलिए इसमें से नाम पूछेगा, इसको भी आपको याद रखना जरूरी है। और डोपिंग के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है तो डोपिंग वाले वीडियो में जाइए, स्पोर्ट मेडिसिन वाले Playlist में जाइए, वहाँ पे डोपिंग को बहुत ही अच्छे ढंग से बताया गया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व का घटक नहीं है? Which of the following is not component of personality. तो यहाँ पे दोस्तों फिजिकल, मेंटल, सोशल रूप से देखा जाता है कि व्यक्ति कैसा है। यहाँ पे रिलीजियस यानी कि धार्मिक को नहीं देखा जाता, तो यहाँ पे धार्मिक जो है पर्सनालिटी यानी व्यक्तित्व का घटक नहीं है। ठीक है, धार्मिक पर्सनालिटी का घटक नहीं है, यानी शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगिक रूप से जो है व्यक्ति को व्यक्तित्व का अनुमान लगाया जाता है। जैसे कि व्यक्तित्व जो है हमारे सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है अनुवांशिकता और वातावरण। व्यक्तित्व क्या है? अनुवांशिकता और वातावरण का योग है। जब भी पूछा जाएगा कि पर्सनालिटी को सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित करता है, तो हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। और दोस्तों जैसे कि यहाँ पे रखा गया है व्यक्तित्व की विशेषताएं क्या होती है कि वो शारीरिक मानसिक रूप से स्वस्थ हो, सामंजस्य क्षमता उसके अंदर हो, विकास की निरंतरता हो, निर्देशित लक्ष्य हो, आत्मचेतना हो उसके अंदर, दृढ़ इच्छा शक्ति हो, सामाजिकता हो, एकता हो, एकीकरण की भावना हो। ये बेस्ट पर्सनालिटी की विशेषताएं हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता किस देश में प्रारंभ हुई? ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सर्वप्रथम इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता किस देश में प्रारंभ हुई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। जैसे कि आप जानते हैं कि इंट्राम्यूरल एंड एक्स्ट्राम्यूरल प्रतियोगिता, इंट्राम्यूरल यानी अंतः सदनी यानी चार दीवारी के अंदर एक संस्था के अंदर जो प्रतियोगिता होती है उसको इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता कहेंगे। इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता जो है में एक ही संस्थान के खिलाड़ियों की आयोजित की जाती है। ऐसी प्रतियोगिताओं में सभी छात्रों को भाग लेने का अवसर मिल जाता है, ये आपका लाभ होता है। एक्स्ट्रा म्यूरल में क्या होता है कि एक संस्था से दूसरे संस्था के बीच प्रतियोगिता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतराल प्रशिक्षण विधि द्वारा गति सहनशीलता बढ़ाने के लिए पुनः प्राप्ति समय जब नाड़ी की गति नीचे आती है, the recovery time of increasing speed tolerance by interval training method is when the pulse rate falls below. दोस्तों जब यहाँ पे पूछ रहा है कि जब इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में आप एक्सरसाइज या अभ्यास करते हैं, जो रिकवरी के समय जो हार्ट रेट होता है वो कितना होता है, तो आप इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में आप जानते हैं कि इसमें इनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है। 1920 में रेंडले व गर्चलर विकिला ने इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज किया था। इंटरवल ट्रेनिंग मेथड से सहनशीलता व गति सहनशीलता यानी endurance and speed endurance develop होती है। और इंटरवल ट्रेनिंग मेथड को टेरिस प्रशिक्षण भी कहा जाता है। इंटरवल ट्रेनिंग मेथड को रेस्ट एंड केफर्ड, आराम और प्रयास विधि भी कहा जाता है।
यह विधि सबसे अच्छा सहनशीलता को डेवलप करने की विधि है, याद रखिएगा। और इसमें जो है अभ्यास को तीव्रता के साथ किया जाता है, इंटेंसिटी बहुत हाई रखा जाता है, यानी दो अभ्यासों के बाद जो रिकवरी होती है, क्षतिपूर्ति का समय होता है, उसको इनकम्प्लीट यानी अधूरी रखा जाता है, incomplete recovery between two repetition. जैसे कि अभ्यास के दौरान हाई इंटेंसिटी यानी कि 180 प्रति मिनट हार्ट रेट पहुंचने तक अभ्यास किया जाता है और कुछ समय तक रिकवरी फेज होता है, यानी हृदय गति 180 मिनट प्रति मिनट पहुंच जाती है और अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर जब हृदय गति 120 से 140 या 130 पहुंचते ही अभ्यास को पुनः शुरू कर दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि उच्चतम सीमा क्या होती है, 180 बीट प्रति मिनट पहुंच जाती है तो रोक दिया जाता है, रिकवरी फेज होता है। और ज्यों ही हार्ट रेट जो है 120 से 140 पे आ जाती है, पुनः अभ्यास को शुरू कर दिया जाता है। इसी को इसको इंटरवल ट्रेनिंग मेथड कहते हैं। तो यहाँ पे रिकवरी के समय हार्ट रेट क्या कहाँ तक पहुँच जाती है दोस्तों, 120 से 140। तो यहाँ पे 120 से 140 कहीं नहीं दिया है, ठीक है, ये सभी गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। रिकवरी के समय कितना होता है दोस्तों, 120 से 140, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवार को धक्का देना किस प्रकार का संकुचन है? Pushing against the wall is which type of contraction. तो आपको पता ही है कि जो दीवार को धक्का मार रहे हैं आप, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पेशी की लंबाई सेम है, कोई गति होती नहीं दिखाई दे रही है, सेम लंबाई है, तो कौन सा होगा, तो यहाँ पे स्टैटिक कंट्रैक्शन होगा, यानी कि आइसोमेट्रिक यहाँ पे राइट आंसर होगा, स्टैटिक आइसोमेट्रिक। जैसे कि स्ट्रेंथ को डेवलप करने की तीन विधियां हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में हेटिंगर मुलर ने किया था। आइसोमेट्रिक मतलब आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई। प्रत्यक्ष कोई गति नहीं होती है मसल्स में, कार्य होता दिखाई नहीं देता है, पेशियों की लंबाई सेम होती है, कोई चेंज नहीं होता, स्थिर बनी रहती है, इसको इसके स्टैटिक मेथड भी बोला जाता है। और डायनामिक के अंतर्गत आपको आइसोटोनिक और आइसोकाइनेटिक आता है, तो स्टैटिक के अंतर्गत आइसोमेट्रिक आता है, याद रखिएगा। जैसे कि दीवार को धक्का मारना और दीवार के सहारे आधी बैठक करना, आपका इसमें लगातार करने से शरीर का तापमान वृद्धि होता है, प्रतिदिन किया जाता है आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज तो पेशियों की आकृति और आकार में परिवर्तन हो जाता है। दूसरा होता है आइसोटोनिक स्टैटिक। डायनामिक के अंतर्गत आइसोटोनिक आइसोकाइनेटिक होता है। आइसोटोनिक का मतलब होता है आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, सेम तनाव होता है। आइसोटोनिक की खोज ली डोने ने उन्नीस सौ चौवन में किया था। और सेम तनाव होता है, पेशी की लंबाई छोटी बड़ी होती है, प्रत्यक्ष दिखाई देती है। और इसकी दो विधियां होती है, यह शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि, सर्वोत्तम विधि होती है आइसोटोनिक। इसमें कंसेंट्रिक इसेंट्रिक दो मेथड होता है। जब आ, आ, कोण कम होता है, जब जैसे कि डंबल अभ्यास कर रहे हैं, ऊपर की तरफ मोड़ रहे हैं तो यानी कंट्रैक्ट हो रहा है, तो यहाँ पे कंसेंट्रिक एक्सरसाइज। जब उसी को नीचे की तरफ ला रहे हैं, एक्सटेंशन कर रहे हैं, तो वहाँ पे पेशियाँ लंबी हो रही हैं, तो इसको इसेंट्रिक एक्सरसाइज कहेंगे। आइसोटोनिक के अंतर्गत कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो के साथ व्यायाम या उपकरणों और बिना उपकरणों दोनों के साथ किया जाता है। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक। आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, याद रखिएगा सेम गति, सेम गति या मशीनों के द्वारा किया जाता है, जैसे सेम गति होता है, जैसे कि पानी वाले खेलों में ज़्यादा होता है, जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी आयु का पता आमतौर पर मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से लगाया जाता है? Which age is usually determined by psychological test. तो दोस्तों यहाँ पे आपका हो जाएगा, जैसे कि आयु का पता लगाने के लिए एनाटॉमिकल विज्ञान के आधार पर चार प्रकार से आयु का पता लगाया जाता है। एक होता है कालक्रमिक आयु यानी कि क्रोनोलॉजिकल एज, जिसमें जन्म से लेकर आज तक का आयु, जैसे कि हम लोग स्कूल कॉलेज में लिखते हैं कि हमारा जो डेट ऑफ बर्थ है दस छः उन्नीस सौ बानवे है, या ये सब आपका कालक्रमिक आयु के अंतर्गत, जैसे इसी कैलेंडर आयु या कालक्रमिक आयु यानी क्रोनोलॉजिकल एज जो है जन्म से लेकर वर्षों, महीनों, दिनों में मापा जाता है, जिसे कैलेंडर आयु के नाम से भी जाना जाता है। स्कूल तथा मार्कशीट की आयु के नाम से भी जाना जाता है। ये चीज़ें आपको याद रखना है, जैसे कि बारह पाँच उन्नीस सौ बहत्तर यानी बारह मई उन्नीस सौ बहत्तर। दूसरा होता है एनाटॉमिकल एज, जिसमें हम एनाटॉमिकल यानी स्ट्रक्चर के आधार पर, जैसे कि ऑसिफिकेशन ऑफ बोन यानी कि अस्थियों की परिपक्वता के आधार पर अंगों के पूर्ण विकास से आयु का पता लगाते हैं, जैसे कि दांतों की गणना करके, स्केपुला अस्थि के आधार पर, जैसे कि एज की गणना के लिए दाहिने हाथ की जो रेडियल बोन होती है उसका प्रयोग किया जाता है, इससे हड्डी की आयु ज्ञात की जाती है, इसलिए दाहिने हाथ के रेडियल बोन को एक्सरे एज के नाम से भी जाना जाता है। और जो पेड़ों की आयु होती है दोस्तों, उसी तरह रिंग्स पाए जाते हैं पेड़ों में, वलय पाए जाते हैं, उन्हीं को देख करके वार्षिक पेड़ों की आयु ज्ञात किया जाता है कि इतने वर्ष के ये पेड़ हो गए हैं। तीसरा होता है फिजियोलॉजिकल एज यानी दैहिक आयु।
शारीरिक क्रियात्मक आयु, जिसमें हार्मोनल चेंजेज होते हैं लड़के लड़कियों में, उसके आधार पर किया जाता है। चौथा होता है मानसिक आयु यानी मेंटल एज, जिसमें मानसिक परीक्षण किया जाता है। इसमें हम बालकों से उसकी आयु के अनुसार कार्यों की अपेक्षा करते हैं। जैसे एक वर्ष का बालक, थ्री क्लास का बालक, यदि वह जोड़ घटाना कर लेता है तो उसकी मानसिक आयु सही है। तो मानसिक आयु ज्ञात करने का सूत्र होता है आईक्यू यानी बुद्धिलब्धि ज्ञात करने का सूत्र, मानसिक आयु अपान कालक्रमिक आयु यानी कि मेंटल एज अपान क्रोनोलॉजिकल एज गुणित सौ होता है। यहाँ पे मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से क्या यानी कि फिजियोलॉजिकल टेस्ट से किस आयु का पता लगाया जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा मेंटल एज यानी कि मानसिक आयु का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्थित है। तो दोस्तों the headquarters of International Olympic Committee is located in, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। क्या है? स्विट्जरलैंड में। ठीक है, स्विट्जरलैंड में है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय। यहाँ पे स्विट्जरलैंड कहीं दिया नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, उपरोक्त में से कोई नहीं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी का गठन 23 जून अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबुर नामक स्थान पर पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा किया गया था। इसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड में है। प्रथम अध्यक्ष श्री बाई क्लास थे और वर्तमान अध्यक्ष थॉमस बाक हैं जर्मनी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार की पेशी तंतु लंबे समय तक चलने वाली क्रियाओं के लिए उपयुक्त होते हैं? Which type of muscles fibre is suitable for long duration activities. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे मसल्स फाइबर तंतु होते हैं दो प्रकार के होते हैं, white muscle fibre and red muscle fibre. White muscle fibre जो जल्दी जल्दी ट्विस्ट होते हैं, जल्दी जल्दी संकुचित होते हैं, वे अनएरोबिक क्रियाओं यानी कि तीव्रता वाली क्रियाएं जैसे कि वेट लिफ्टिंग एंड सौ मीटर दौड़ आदि में शक्ति यानी स्ट्रेंथ वाली क्रियाओं में काम आती हैं। एंड दूसरा होता है रेड मसल फाइबर जो स्लो ट्विस्ट फाइबर होता है, धीरे धीरे संकुचित होता है और ये जो है एरोबिक क्रियाओं यानी एंड्योरेंस वाले क्रियाओं में ज़्यादा काम करती हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आपका एंड्योरेंस वाले क्रियाओं में आठ हज़ार दस हज़ार मीटर दौड़, पाँच हज़ार मीटर दौड़, तो यहाँ पे आपका किस प्रकार के पेशी तंतु लंबे समय तक चलने वाली क्रियाओं के लिए उपयुक्त होते हैं? तो रेड मसल फाइबर होंगे। रेड मसल फाइबर क्या होता है? स्लो ट्विस्ट फाइबर होता है, यानी धीमा धीमा धीरे धीरे संकुचित होता है। यहाँ पे धीमा झटका पेशी यानी कि slow twist, option number C slow twist muscles fibre आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रिपल जंप के रनवे की न्यूनतम लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों long jump and triple jump पे जो रनवे होती है 40 से 45 मीटर होती है। तो 40 से 45 यानी न्यूनतम पूछा है, which is the minimum length of the runway for triple jump. तो मिनिमम पूछा है तो 40 मीटर हो जाएगा, मैक्सिमम पूछता है तो 45 मीटर होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव अधिक होगा जब, the effect of gravity will be more than more when. तो दोस्तों गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव, गुरुत्वाकर्षण क्या होता है? जहाँ पे वस्तु का समस्त भार कार्य करता है, जहाँ पे तीनों तल सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल मिलते हैं, वहाँ पे सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट होते हैं। यानी कि जहाँ पे वस्तु का समस्त भार कार्य करता है वहीं पे आपका गुरुत्वाकर्षण बल अधिक प्रभावी होता है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? वस्तु का अधिक भार अधिक होना, ठीक है, the weight of the object is more हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस। तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स पृथ्वी द्वारा किसी वस्तु को अपनी ओर खींचने या आकर्षित करने के दौरान लगने वाला जो बल होता है वो गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। इस बल को हम वस्तु का भार कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वस्तुओं में भार होता है, याद रखिएगा। गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा उत्पन्न होने वाले त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। बाह्य बल के किसी वस्तु पर लगने वाले गुरुत्वीय बल, जिसे हम भार कहते हैं, का सूत्र होता है गुरुत्वीय बल ग्रेविटी बराबर एम गुणे जी। यानी कि दोस्तों जैसे कि अब महिलाओं का जो गुरुत्वीय केंद्र होता है, सेंटर ग्रेविटी पॉइंट होता है, पुरुषों से नीचे होता है, इसलिए जो संतुलन वाली क्रियाएं होती हैं महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा अच्छा होती हैं। तो दोस्तों ये था बीस एम सी क्यू क्वेश्चन आपके से आज के सेशन का। तो I hope कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कुछ भी मिस्टेक होगा कमेंट में जरूर बताइए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग करेक्ट करने आए हैं, किसी चीज़ को गलत पढ़ने नहीं आए हैं। तो इसी तरह आप डेली बेसिस मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।